exercise 1.3, question number 5, exercise 1.3 का question number 5 हमने आज हल करना है, तो इसमें matrices दिये गए हैं, A matrix है और उसकी कुछ entries हैं उसके अंदर, उसके बाद B matrix है और उसकी entries हैं, उसके बाद C matrix है और उसकी entries हैं, कहने का मतलब यह है कि यह हमने rules पहले ही पड़े हुए है real number के case में भी हमने यह rules पड़े हुए है असल में यह इसमें से कुछ तो question होंगे लेकिन कुछ सिर्फ properties होंगी जिसको हमने verify करना होगा जिस तरह के a plus c is equal to c plus a एक property है जिसको हम commutative property कहा करते है तो यह हमने पहले भी कई बार prove की हुई है इसका मतलब यह है कि इसकी अगर तर्तीब को chain कर दें जैसे a plus c लिखा हुआ है इसको अगर c plus a कर दें तो दोनो साइडें बराबर ही होगी equation की तोनो साइडें बराबर ही होगी यानि कि जवाब जो है वो बराबर ही आएगा इसी तरह commutative property और associative property यह हमने पर ही है जैसे जैसे स्वाल आते जाएंगे साथ साथ हम इसको cover करते जाएंगे तो पहले स्वाल नूमर वान कर लेते हैं question 1 part नूमर वान a plus c is equal to c plus a तो इसमें सबसे पहले left hand side हम ले लिया करते हैं left hand side a वली side होती है left side की तो दूसरी तरफ वली side का हम right hand side कहते हैं सबसे पहले left hand side हाल कर लेंगे left hand side में क्या है a plus c है तो a matrix और c matrix को लिखके उसको हम plus कर लेंगे तो यहां पर हम a matrix लिखेंगे और उसकी सारी entries जो स्वाल में ही दी गई है उनको देखकर हम इंदर लिख लेंगे 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1, 1, minus 1, और 0 यहे इसके entries हैं इसको हमने लिख लिया और उसके बाद इसमें c matrix को plus करना है यहां पर हम plus कन शान डाला और सारी की सारी entries c की यहां की c matrix यहां लिख दिया उसके entry के हम मैं पता है 1, minus 1, 0, 0 है और 0, minus 2, और 3, 1, 1, 2, 3 रोंगे है तो इनको लिखा और उस तरह ही देखा के दोनों के order बराबर है जब order proper होंगे तो प्लस किया जा सकता है तो हम इसको प्लस कर लेंगे तो यहां पर हम लिख लेंगे 1 प्लस माइनस 1 जो के ultimately 1 माइनस 1 हो जाएगा अगले step में तो दूसरे में 2 प्लस 0 3 प्लस 0 और second row में 2 प्लस 0 3 प्लस माइनस 2 और 1 प्लस 3 1 प्लस 1 थ्रड रो में माइनस 1 प्लस 1 और उसके बाद 0 प्लस 2 यह हमने add कर लिया है और उसको further अब simplify करना ही बागी रह जा है इसको जब further simplify किया तो left hand side आजेगी हमारे पार जब उपर वाली matrix को further हल किया तो 1 प्लस माइनस 1 0 के बराबर आजेगा और 2 प्लस 0 2 के बराबर आएगा 3 प्लस 0 3 के और second row में 2 प्लस 0 2 के 1 3 माइनस 2 1 के और 1 प्लस 3 4 के 3rd row में 1 प्लस 1 2 के इक बराबर आएगा और माइनस 1 प्लस 1 0 के इक बराबर आएगा और 0 प्लस 2 2 के इक बराबर आजेगा तो इसको हम कहेंगे ये left-hand side है और इसको रख छोड़ेंगे यहां पर अब हम right-hand side को हल करेंगे right-hand side को हल करने के लिए C plus A लिखेंगे पहले यहां पर right-hand side के matrix C को A में प्लस कर देंगे यहां पर matrix C लिख लिए उसकी entries minus one double zero 0 0 है और second row में 0, minus 2, 3, third row में 1, 1, 2 है यह वाला matrix लिखा और उसके बाद plus का निशान डाला और उसके बाद matrix A लिख दिया और matrix A की सारी entry'ों को हमें पता है 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1, minus 1, 0 है इन दो matrix को add करने के लिए इनके corresponding entries को corresponding entries में add कर दिया जाएगा minus 1 की corresponding entry 1 है तो minus 1 plus 1 लिख लेंगे 0 plus 2 लिख लेंगे, 0 plus 3 लिख लेंगे और 0 plus 2, minus 2 plus 3, 3 plus 1 second row में और 3rd row में 1 plus 1, 1 minus 1, 2 plus 0 ये corresponding entries हैं और इनको हमने add करना है तो ये लिख लिख लिया इसको जब further add किया गया minus 1 plus 1 लिख लेंगे, पर जब इनको plus किया गया फर्दर इसको हल किया गया तो माइनस वन प्लस वन जीरो की एकुल जीरो प्लस टू टू के एकुल जीरो प्लस टू टू के एकुल और सेकंड रो में विरो प्लस टू टू के एकुल माइनस टू प्लस टू टू के एकुल और 3 plus 1, 4 की equal आता है और 3rd रो में 1 plus 1, 2 के equal 1 minus 1, 0 के और 2 plus 0 is equal to 2 के equal और गोर से देखें तो ये left hand side के प्रापर है तो यहां पर हम लिख भी देंगे left hand side is equal to right hand side A plus C is equal to C plus A और यहां पर hints proof भी लिख देंगे Question 5, part number second a plus b is equal to b plus से ही प्रूफ करना है तो left hand side ले ले लेते हैं a plus b a लिख लिया matrix और उसमें plus कनशान डालके b matrix सारे के साना लिख लिया अब b matrix की ये सारी की सारी entries हैं इनको लिख लिया minus 1 minus 1 और 1 first row में 2 minus 2 2 और 2 second row में और 3, 1, 3 third row में तो ये a plus b matrix आगे हैं अब इनको plus करना है corresponding entries को corresponding entry में plus करतेंगे 1 plus 1 2 plus minus 1 3 plus 1 second row में 1 plus 2 3 plus minus 2 1 plus 2 1 plus 1 3 minus 1 plus 1 0 plus 3 इक फर्दर हाल किया गया तो 1 plus 1 2 आ गया और उसके बाद 1 आ गया 4 आ गया 3, 1, 3, 4, 0, 3 ये वाला जो answer आया है ये left hand side है अब हमने right hand side को haul करना है right hand side में बी प्लस ए प्रूफ करना है बी प्लस से बी की सारी आंटर लिखी बी मैटर्स लिख लिए इसकी आंटर्स है 1, minus 1, 1 और second row में 2, minus 2, और 2 third row में 3, 1, 3 तो ये matrix भी हो गया और प्लस करेंगे और matrix A की सारी आंटरी लिख लेंगे matrix A की सारी आंटरी 1, 2, 3, 2, 3, 1 1, minus 1, 0 है और इसको फर्दर हाल कर देंगे 1, plus 1, इसको जो फर्दर हाल करेंगे तो 1, plus 1, 2 आजएगा minus 1, plus 2, 1 आजएगा और 1, plus 3, 4 second row में 3 और minus 2, plus 3 1, और 3 इसको पाद 4, 0, 3 और इसको अगर देखा जाए तो ये right hand side है तो left hand side के बराबर हाता हम लिख देंगे left hand side is equal to right hand side hence pros A plus B is equal to B plus C, तो अब हमने fifth question का third part करना है B plus C is equal to C plus B इसको प्रूव करना है left hand side ले लेंगे B plus C, और यहाँ पर matrix B इसकी सारी की सारी entries 1, minus 1, 1, 2, minus 2, 2, 3, 1, 3 और plus C की सारी entries, C matrix की सारी entries minus 1, 1, 1, 2, minus 2, 2, 3, 1, 3 और इसको फर्दर, तो इन दो मैंटर्स को हम प्लास कर लेते हैं 1, plus minus 1, और minus 1, plus 0, 1, plus 0, 2, plus 0, minus 2, plus minus 2, 2, plus 3, 3, plus 1, 1, plus 1, 3, plus 2 और इनको जो फर्दर हाल करेंगे हम तो 1, minus 1, 0, minus 1, plus 0, minus 1, plus 0, is equal to minus 1, और 1, plus 0, is equal to 1, second row मैं 2, minus 4, 5, और 4, 2, plus 5, और इसको हम लेते हैं अब हमने right-hand side को हाल करना है right-hand side is equal to c, plus b तो यहां पर c, और b की सारी entries को लिख लेंगे यह c की सारी entries है और यहां पर b की सारी, 1, minus 1, 1, 2, minus 2, 3, 1, 3 यह b की सारी entries है minus 1, plus 0, plus 0, plus 1, 2, plus, 0, plus 2, minus 2, plus minus 2, 3, plus 2, 1, plus 3, 1, plus 1, 2, plus 3 और जब इसको further हाल करेंगे तो 0, minus 1, plus 1, 0 आजेगा 0, plus 1, 1 आजेगा 0, plus 1, 1 आजेगा 0, plus 1, फिर 1 आजेगा और 0, plus 2, 2 और minus 2, minus 2, 4, 5, आजेगा 0, plus 3, plus 2, और यह आपकर हम लेखेंगे यह जो आया है यह राइट सारी है और जोकरह ए और जोकरह में लीवान नाजेगे left-hand side ah is equal to right hand side और B plus C is equal to C plus D और यहांपर था जो अटरोबद प्र पाद exercise 1.3 का question 5, part no. 4 राल करना है A plus into B plus C is equal to 2A plus D यहांपर left hand side लिकतेंगे वो A plus into B plus C है सारे के सारे दोनो entries A लिखतेंगे यहांपर मैंटर्स A और उसके पाद bracket डाल के B प्लस ही जिस तरह हम real number के case में हल किया कर पर ब्रैकट वाली चरम को हल करते होते हैं इसी तरह matrix में भी हम सबसे पहले जो bracket के अंदर matrix होंगे उनको हल करेंगे तो उसके लिए हम A को साथ ऐसे ही लिखा रहने देंगे और B प्लस A को पहले हल करें और उसके अंदर matrix A लिखा जो के प्लस हो रहा है और उसके पाद सबसे पहले हम इन दोनों के ही प्लस कर देंगे सबसे पहले matrix A लिख लिया इसी तरह इसके साथ ही और B प्लस A को हमने add कर देना है इन दोनों के add किया दा 1 प्लस 1 कोर्सपोंडिंग एंट्री माइनस 1 प्लस 2 1 प्लस 3 2 प्लस 2 माइनस 2 प्लस 3 2 प्लस 1 और 3 प्लस 0 कोर्सपोंडिंग एंट्री में add कर दी है अब A को ऐसे ही matrix A को ऐसे ही लिखेंगे साथ साथ और अगले स्टैप में इसको फर्दर हाल कर देंगे जो और मैट्री प्लस एक और डीशन करने से उसको फर्दर हाल कर देगे लिखेंगे इस matrix लिखे लिखा है nar प्लस कन्षान डाल आए और 1 plus 1 प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस प्लस 2 प्लस 1 प्लस 2 को प्लस 2 प्लस 2 is 1 और 2 plus 1 is equal to 3, 3rd row में 3 plus 1 is equal to 4, 1 minus 1 is equal to 0, और 3 minus 2 is equal to 0. यह वाला मैंट्रिक्स आ गया है, अब इन दो मैंट्रिक्स को further addition की करने जाएगे, addition करने के लिए corresponding entries को corresponding entries में add करतेंगे, 1 के corresponding 2 है, तो यहाँ पर हम 1 plus 2 लिखतेंगे, और 2 के corresponding 1 है तो 2 plus 1 लिखनेंगे, 3 corresponding 4 है तो 3 plus 4 लिखनेंगे, 2 plus 4, second row में 3 plus 1, और उसके पाद 1 plus 3 लिखनेंगे, third row में 1 plus 4 corresponding है, और लिखनेंगे, minus 1 plus 0, 0 plus 3, ये corresponding entries है, तो लिखनेंगे, यहां पर इसको further हल किया गया, तो 1 plus 2, 3 के equal आ गया, तो यहां पर हम लिखनेंगे, 3, उसके बाद 2 plus 1 भी 3 के equal, तो 3 लिखनेंगे, 3 plus 4, 7 के equal, 2 plus 4, 6 के, 3 plus 1, 4 के equal, 1 plus 3, 4 के equal, और 1 plus 4, 5 के equal, minus 1 plus 0, minus 1 के equal, और 0 plus 3, 3 के equal, लिखनेंगे, तो ये वाला जो आया है, इसको हम left hand side लिख छोड़ेंगे, और यहां पर आगे right hand side को हल करना शुक्र देंगे, right hand side में 2A plus B है, तो यहां पर 2 लिखा, उसके बाद matrix से लिखा, ये A matrix है, इसको बाद plus कनशान डाला और B matrix लिखिया, B matrix की साथिक सारी आंटीस इदर लिखिया, तो जब साथिक सारी आंटीस से multiply होगा, तो, To one is 2, two to the four, two to three to six. Second row में two to the four, two to three to six. लिखतेंगे जिस तरह इसकी entries लिखतेंगे इसको फॉर्दर हाल करेंगे corresponding entries को corresponding entries को add करेंगे 2 plus 1 4 plus minus 1 6 plus 1 4 plus 2 6 plus minus 2 or 2 plus 2 3rd row में 2 plus 3 minus 2 plus 1 और 0 plus 3 इसको जब फॉर्दर हाल करेंगे हम तो 2 plus 1 is equal to 3 के आजएगा और 4 minus 1 3 होता है तो वो भी 3 आजएगा और 6 plus 1 7 हता है तो 7 आजएगा और 4 plus 2 6 और 6 minus 2 4 के एकवल और 2 plus 2 4 के एकवल अब 3rd row में 2 plus 3 5 के एकवल आजएगा और minus 2 plus 1 1 minus 1 के एकवल आजएगा और 0 plus 3 3 के एकवल आजएगा और इसको हम जब गौहर से दिखेंगे तो ये right hand side है लेकिन ये left hand side के ही एकवल है तो यहां पर हम लिखतेंगे left hand side is equal to right hand side और a plus into b plus a is equal to 2a plus b और यहां पर hands probe भी लिखतेंगे और उसके बाद हम question 5 का part number 5 फाल करेंगे जो c जो into c minus b plus a है और is equal to c plus a plus b है तो यहां पर left hand side ले ले लेंगे left hand side is equal to into c minus b plus a है तो इसको लिख लेंगे जहां पर और यहां पर इसके सारे matrix लिख लेंगे और c minus b जो है वो bracket के अंदर है तो इसको bracket के अंदर लिख लेंगे तो उसके बाद C मैट्रिक्स सारी का सारा इदर लिख लेंगे तो उसके बाद माइनस कानशान डाला D मैट्रिक्स सारी का सारा इदर लिख लेंगे माइनस कानशान डाला D मैट्रिक्स ही सारी की सारी एंट्री लिख लेंगे जो के 1 माइनस 1 2 माइनस 2 2 3 1 3 है तो उसके बाद ये plus डाल के जो matrix सारे के सारा A इसको साथ ही दिख रहेंगे A matrix को इसके साथ ही दिख रहेंगे और सबसे पहले जो bracket के अंदर prices के अंदर matrix हैं उसको हल कर देंगे bracket के अंदर जो matrices हैं उनको जब हल किया गया तो minus 1 के corresponding 1 है तो minus 1 के corresponding तो इसको लिख लिया उसके बाद 1-3 1-1 और 2-3 लिख लिया और उसके बाद इन को हमने हाल कर लिया और ब्रैकेट को खत्म कर दिया ब्रैकेट को खत्म करने के बाद जो एम मैट्रिक्स है उसके सारे के सारे एंट्रियों को भलके सारे सारे मैट्रिक्स को matrix ही को इसी तरह हमने लिख लिया और उसके बाद यह unsolve matrix जो है इसको अच्छी तरह solve कर लिया अद्बारा minus 1 minus 1 जब इनकी subtraction होगी तो minus 2 के यह विला 0 के साथ जो यह विला 1 है यह विला minus इसके साथ जब multiply होगा तो इसके बाद 0 minus 1 यह जब आपस में subtract होगी तो minus का 1 answer आज़ेगा जिसके माइनस का 1 लिख लेंगे उसके बाद 0 minus 2 minus का 0 answer आज़ेगा और उसके बाद minus 2 minus 2 जब आपस में subtract होंगे तो minus 2 plus 2 हो जाएगा तो minus 2 जब plus 2 से निकालेंगे तो जब आप 0 आजएगा इसके बाद 3 में से जब minus 2 subtract होगा तो आप 1 आजएगा तो के बाद 1 minus 3 जब subtract होंगे तो minus का 2 और 1 minus 1 जब subtract होंगे तो 0 रह जाएगा तो उसके बाद 0 minus 3 जब आपस में subtract होंगे तो minus का 1 आजएगा तो उसके बाद ये दोनों matrix हमारे पास रह जाएगे इन दोनों matrix को हम add कर लेगे तो उसके बाद ये वाला matrix ए जो है वो plus इसमें हो जाएगा और सारी सारी इंट्री इसके दिख रहेंगे हम इसी तरह साथ इसके और further इन दो मैट्रिक्स को जब इन दो मैट्रिक्स तो हम अटर हाल करेंगे तो further हाल करने से इसके जो corresponding entries है इसमें हम corresponding entries को जाएड करेंगे minus 1, 3, 2, 0, 3, 2, minus 1, minus 1 और minus 1 जो आप आजाएगा जिसको हम दिख छोड़ेंगे और इसको क्या छोड़ेंगे के ये left hand side है इसके बाद हम right hand side डाल करेंगे right hand side में C into A minus B matrix है तो यहां पर C matrix लिखा मैले और plus कंशान डाला और bracket डाली और उसके अंदर matrix A लिख दिया minus कंशान डाला और यहां पर matrix B लिख दिया सारा matrix B उसके entries 1, minus 1, 1 2, minus 2, 2, 3, 1, 3 है तो यह सारे के सारे entries यहां लिख दिया और उसके बाद फर्दर इसमें bracket डाल दिया is equal to कंशान और उसके बाद matrix C ऐसे ही लिख देंगे इसके सारे entries यह 1, double 0, 0, minus 2, 3, 1, 1, 2 यह ऐसे ही साथ लिख देंगे तो फर्स्ट रो में minus 1 के corresponding 1 है तो 1 minus 1 लिख दिया 1 के corresponding 1 है तो 1 minus 1 लिख दिया 2 के corresponding minus 1 है तो 2 जब minus से multiply होगा तो plus 1 आजएगा तो यहां पर हम 2 plus 1 लिख देंगे इसके पाद 3 के corresponding 1 है तो यहां पर 3 minus 1 लिख देंगे second row में 2 के corresponding 2 है तो यहां पर हम 2 minus 2 लिख देंगे और 3 minus 3 plus 2 हो जाएगा जब 3 plus minus 2 आपस में एक दूसरे से सरब खाएएगे minus minus 500 तो 3 aura plus 2 हो जाएगा उसके बाद 1 minus 2 होजएगा और उसके बाद third row में 1 के corresponding 3 है तो 1 minus 3 लिख देंगे उसके बाद minus 1 के corresponding 1 है तो यहां पर minus 1 minus 1 लिख देंगे ऊसके बाद 0 minus 3 लिख देंगे और इसको जब अधितर हल किया जाएगा तो उससे पहले हम C matrix साथ ऐसे ही आजएगा C matrix और उसके सारी entry या minus 1, 0, 0 0, minus 2 3 1 1, 2 यह इस तरह लिखते हैंगे और इसको further हल करके further इसकी को जब हल करेंगे तो 1, minus 1, 0 के equal 2 plus 1, 3 के equal 3, minus 1 2 के equal Second row में 2, minus 2, 0 3, plus 2, 5 के equal 1, minus 2, minus 1 के equal उसके बाद third row में 1, minus 3, minus 2 के minus 1, minus 1 minus 2 ke 0, minus 3 minus 3 के equal लाजेगा तो इस तरह यह वली हाल शिदा फार्म आ जाएगी इस मैट्रिक्स को हल करके जो हम लिखेंगे तो दो मैट्रिक्स रह जाएंगे आगे इन दो मैट्रिक्स को फर्दर हमने एड़ ही करना है तो कोरिस्पॉनिंग एंट्री को कोरिस्पॉनिंग एंट्री में एड़ को इस में प्लस किया थ्री में तो 3 så रागया जीरो को तू में प्लस किया, तो 2 नरा श के बाद 0 quality-0 an answer अगया, minus 2 फ्लस 5 is 3 answer अगया, three recruit human's 1 to answer आगया, यहाँ번 और 1-2, तो मैनस का 1, 1-2, फिर मैनस का 1, 2-3 और फिर मैनस का 1 अंसर आ गया, यहां बरम हमने इसको दिख लिए, और इसको फॉर्टर हमने देखा, यह यह लेफ्ट-Hand-Side के ही इक़ल है, तो इसको लीओं चाहिए लेफ्ट-Hand-Side is equal to right-hand-Side, C-B plus A is equal to C-A minus D, वे आपर हम हैंस प्रूप दिखते के